हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके चैनल bank guru में। दोस्तों, Indian Oil Corporation लिमिटेड ने अप्रेंटिस पदों के लिए, जिसमें विभिन्न ट्रेड हैं, उसके लिए नोटिफिकेशन निकाला है। इस नोटिफिकेशन की तमाम छोटी और बड़ी बातों पर आज की इस वीडियो में हम नज़र डालेंगे। सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमारे नॉन सब्सक्राइबर्स है वो हमें सब्सक्राइब करके नहीं जाते हैं, तो उनसे प्लीज़ एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि हमें सब्सक्राइब करके जाइए। आपके एक सब्सक्रिप्शन से आपका कुछ नहीं जाएगा, लेकिन हमें बहुत ज़्यादा सपोर्ट होगी, तो उम्मीद है कि आप हमें सब्सक्राइब करके जाएंगे। चलिए, बहुत ज़्यादा आपका समय न व्यर्थ करते हुए इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स की। डेट्स आप देख सकते हैं कि जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो स्टार्ट हो चुका है इक्कीस अक्टूबर से, और जो इसकी आखिरी तारीख है वो है बीस नवंबर दो हज़ार तेईस। इसके बाद जितने भी आप देखेंगे डेट यहाँ पे सब टेंटेटिव है, मतलब इनमें परिवर्तन हो सकता है। तो जो एडमिट कार्ड डाउनलोड की डेट है वो है सत्ताईस नवंबर से दो दिसंबर दो हज़ार तेईस। एग्ज़ाम डेट जो है वो तीन दिसंबर को रखी गई है। रिज़ल्ट जो है आठ दिसंबर को आएगा, और इसके बाद डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो है वो तेरह से लेकर के इक्कीस दिसंबर दो हज़ार तेईस तक रहेगा। इनमें बदलाव हो सकता है, जब एक बार आप अप्लाई करेंगे तो उसके बाद आपको बाद में नोटिफाई किया जाएगा। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करते हैं, किसी भी कैटेगरी के लिए कोई फ़ीस इसमें नहीं रखी गई है, तो ये बहुत अच्छी चीज़ है। आगे एज लिमिट की बात कर लेते हैं। एज लिमिट आपकी इकतीस दस दो हज़ार तेईस को कम से कम अट्ठारह वर्ष होनी चाहिए, और मैक्सिमम उम्र जो है वो हर कैटेगरी के लिए अलग है। जैसे अनरिजर्व के लिए चौबीस साल रखी गई है, एस सी एस टी के लिए उनतीस साल, ओ बी सी के लिए सत्ताईस साल। आगे अब यहाँ पे देख लेते हैं, यहाँ पे इस चार्ट में आपको बहुत सारी चीज़ इकट्ठा एक जगह पे मिल जाएगी। जैसे कोड नंबर हो गया, कौन से ट्रेड में जॉब निकली है, क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, किस रिफाइनरी में है, ट्रेनिंग का पीरियड क्या है, और कितनी पोस्ट निकली है और किन किन कैटेगरी के लिए निकली है। सबसे पहले हम देख लेते हैं ट्रेड अप्रेंटिस, जिसमें अटेंडेंट ऑपरेटर केमिकल प्लांट, और इसका जो डिसिप्लिन है वो है केमिकल। इसमें तीन साल बीएससी, जिसमें मैथ, फिजिक्स और केमिस्ट्री या इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री मांगा गया है। यहाँ पे आप रिफाइनरी देख सकते हैं, गुवाहाटी, बरौनी, गुजरात, हल्दिया, मथुरा। इसके अलावा बाकी देख सकते हैं। पीरियड ऑफ ट्रेनिंग जो है वो बारह महीने का होने वाला है, और इसमें सीट देखिए पर रिफाइनरी में कितनी है। जैसे गुवाहाटी में आप देखिए तो सात अनरिजर्व के लिए है, ई डब्ल्यू एस के लिए दो है, एस सी के लिए एक, एस टी के लिए एक, ओ बी सी के लिए चार। इसी तरह बरौनी के लिए देखिए आप देख यहाँ पे चौवालीस जो पद हैं अनरिजर्व के लिए हैं, ई डब्ल्यू एस के लिए दस हैं, एस सी के लिए सोलह है, एस टी के लिए एक है, छब्बीस है ओ बी सी के लिए। तो इस तरह आप बाकी भी अन्य पोस्ट के लिए देख सकते हैं और अन्य रिफाइनरी के लिए भी देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए जैसा दूसरा ट्रेड जो है वो फिटर का है और मैकेनिकल इसमें डिसिप्लिन आपका लगना है। उसके सामने आप देख सकते हैं क्वालिफिकेशन लिखी है matric with I T I in fitter trade of minimum two years duration with pass class. ठीक है, इसके आगे अलावा आप जितनी भी रिफाइनरी है उनके सामने आप कितनी जगह निकली है वो आप अच्छे से एक बार देख सकते हैं। इसी तरह आप देखें तो तीसरा ट्रेड है वो है बॉयलर का, जिसमें डिसिप्लिन है मैकेनिकल लगना है। उसके सामने भी आप टोटल देख सकते हैं क्वालिफिकेशन, रिफाइनरी, इनका जो पीरियड ऑफ ट्रेनिंग है वो चौबीस महीने का रहेगा। इसके बाद आप देखें जो टेक्नीशियन अप्रेंटिस है केमिकल डिसिप्लिन का, उसमें बारह महीने की पीरियड ऑफ ट्रेनिंग रहेगी, और क्वालिफिकेशन आप देख सकते हैं। इसके बाद हम देखते हैं जो टेक्नीशियन अप्रेंटिस है, जिसमें मैकेनिकल डिसिप्लिन लगनी है, इसमें बारह महीने का ट्रेनिंग पीरियड रहेगा और क्वालिफिकेशन आप देख सकते हैं आपके सामने रिफाइनरी भी है सारी। इसके बाद देखते हैं टेक्नीशियन अप्रेंटिस जो है वो इलेक्ट्रिकल डिसिप्लिन का बारह महीने की ट्रेनिंग रहेगी। इसके अलावा फिर आप इंस्ट्रूमेंटेशन का देखेंगे तो उसमें भी बारह महीने का रहेगा। फिर यहाँ पे अगर सेक्रेटरियल असिस्टेंट का देखेंगे तो पंद्रह महीने का पीरियड ऑफ ट्रेनिंग रहेगा। इसमें तीन साल जो बी ए बी एस सी या बी कॉम मांगा गया है। ट्रेड अप्रेंटिस अकाउंटेंट तीन साल बी कॉम और बारह महीने का रहेगा। इसके अलावा डेटा एंट्री ऑपरेटर आप देख सकते हैं फ्रेशर अप्रेंटिस है, जिसमें बारहवीं पास मांगा गया है, एक एक साल का ट्रेनिंग ऑफ पीरियड रहेगा। और data entry operator skill certificate holder जिसमें twelfth pass with skill certificate holder in domestic data entry operator, इसमें भी बारह महीने का ट्रेनिंग पीरियड रहेगा। तो ये कुछ रहे आपका क्वालिफिकेशन हो गया, पीरियड ऑफ ट्रेनिंग रहा और जो पद हैं और किस किस कैटेगरी में कितने पोस्ट निकले हैं, किन किन रिफाइनरी में निकले हैं, वो सारा डिटेल आपको यहाँ पे दिख जाएगा। आप वीडियो को अच्छे से एक बार पॉज करके और देख सकते हैं। इसमें लास्ट में हम देख लेते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होने वाला है। तीन चरणों में होगा। सबसे पहले रिटन एग्जामिनेशन होगा, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और उसके बाद लास्ट में मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। तो उम्मीद है कि आपको इस नोटिफिकेशन से संबंधित जितनी भी छोटी और बड़ी बातें थी वो सब समझ में आ गई होगी। और एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि इस नोटिफिकेशन का जो ऑफिशियल लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ से जा करके आप डाउनलोड करिए और उसको एक बार अच्छे से ज़रूर देखिएगा अप्लाई करने से पहले, क्योंकि हो सकता है कि कई सारी चीज़ें आप मिस कर जाएँ, तो वो मैं नहीं चाहता हूँ, इसलिए सब अच्छे से एक बार ध्यान से देखिएगा। और इसके अलावा वो लिंक मैं, मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा जहां से आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन डालना है, तो आपको कहीं भी बहुत ज़्यादा भटकने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सारा कुछ आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उम्मीद है कि आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के भी जरूर शेयर कीजिएगा जो कॉम्पिटिशन एग्जाम की तैयारी में लगे हुए हैं, और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। हम फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।